हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Dear Friends में। हम यहाँ पर ELECTRICAL के PREVIOUS YEAR के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। 14 November 2022 का हम यहाँ पर पेपर डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी है तो यहाँ पे आई कार्ड पे आप क्लिक करेंगे, आपको वीडियोस मिल जाएगी। इसके साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और स्क्रीन एंड पे वीडियोस मिल जाएगी। क्वेश्चन आपको या क्वेश्चन वाइज वीडियोस देखनी है या फिर टॉपिक वाइज देखनी है तो आप उसके लिए प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, वहाँ पे आपको सिस्टमेटिक रूप से सारी वीडियोस मिल जाएगी। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में हमसे गिवन है, according to BIS the panel board and meter board are to be kept at a height of. देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है पैनल बोर्ड और मीटर बोर्ड के बारे में, तो उसकी डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, कितनी हाइट पे होने चाहिए, किसके अकॉर्डिंग, BIS के अकॉर्डिंग। तो इसकी जो हमें गिवन है वो है, हमें बता रखा है वो है 1.5 मीटर। ऑप्शन 4 आपका बेसिकली यहाँ पे राइट हो जाएगा। लेकिन याद रखिएगा, अगर यहाँ पे मीटर बोर्ड गिवन नहीं होता, पैनल बोर्ड की बात नहीं हो रही होती, तो हमसे यहाँ पे ओनली स्विच की बात गिवन होती। तो उस कंडीशन में जो हम स्विच इंस्टॉल करते हैं उसकी जो हाइट है वो बेसिकली रखी जाती है 1.3 मीटर, जो हमें गिवन है उसके अकॉर्डिंग। लेकिन यहाँ पे किसकी बात हो रही है, मीटर बोर्ड की बात हो रही है, मीटर बोर्ड की बात हो रही है। तो यहाँ पे जो इसकी हाइट है वो रखी जाती है 1.5 मीटर। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। वैसे तो ऑप्शंस में गिवन है तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना है। स्विच की बात की जाए तो उसकी 1.3 मीटर है, मीटर बोर्ड की बात की जाए तो उसकी 1.5 मीटर है। और बात की जाए, आपसे पूछा जाए कि एक सब सर्किट है तो उसमें नंबर ऑफ पॉइंट्स कितने होंगे, तो याद रखिएगा ये भी, अगर हम बात करते हैं किसी सब सर्किट की, उस कंडीशन में जो नंबर ऑफ पॉइंट्स होते हैं, नंबर ऑफ पॉइंट्स की बात करें तो वो होते हैं 10 से ज़्यादा नहीं है होते हैं, not more than 10, not more than 10, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन बन जाते हैं इससे रिलेटेड। और यहाँ पे एक चीज़ और पूछी जाती है, जो सिंगल सब सर्किट होता है, सिंगल सब सर्किट, उस कंडीशन में जो मैक्सिमम लोड है वो हमसे पूछ लिया जाता है। सिंगल सब सर्किट में मैक्सिमम लोड कितना होता है, तो ये याद रखिएगा ये होता है 800 वोट।
इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्वेश्चन बन चुका है इन पे ऑलरेडी, इन दो पे क्वेश्चन बन चुका है और ये आपको ध्यान में रखना है। इस पे भी क्वेश्चन बन गया है, ये आप देख सकते हैं, लेकिन इसका भी ध्यान रखिएगा, कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए याद रखिएगा इसका। आई होप सो यहाँ पे आपका कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन फोर आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा, 1.5 मीटर। ये डिस्टेंस की ये हाइट पे हम रखते हैं अकॉर्डिंग टू BIS। ये मीटर बोर्ड की यहाँ पे बात हो रही है। स्विच की पूछी जाए तो 1.3 मीटर होगा और मैक्सिमम लोड पूछा जाए सब सर्किट में, सिंगल सब सर्किट में तो 800 वोल्ट होता है। और नंबर ऑफ पॉइंट्स पूछे जाएँ सब सर्किट में तो 10 से ज़्यादा नहीं होते हैं। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। कोई भी इससे रिलेटेड डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बता पूछ सकते हैं, जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगी वहाँ पे डिस्कस कर लिया जाएगा। आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।